हे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी खैरियत से हैं। आज हम बनाने वाले हैं bhalla papdi में जो papdi बनती है ना, उसकी रेसिपी। ये है बिल्कुल परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ और बिल्कुल परफेक्ट करारी सी papdi की रेसिपी। आपने एक बार इसको ट्राई करा ना, आप कभी भी फेल नहीं होंगे। बहुत ही आसान है इसको बनाना और आप इसकी आवाज़ से भी समझ चुके होंगे कि कितनी करारी और कितनी ज़बरदस्त बनी है, है कि नहीं। तो अब आपको कभी भी दही बल्ले बनाने हो या papdi chaat बनानी हो तो इस रेसिपी को मेरे ज़रूर फॉलो करें। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं हम अपनी रेसिपी को। इस रेसिपी में हमने लिया है आधा किलो मैदा, उसके अंदर ऐड करा है एक चम्मच नमक और आधा चम्मच ऐड करा है ajwain को हाथों से क्रश करके। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है इसके अंदर घी या तेल का। अगर आप चाहते हैं तो इसके अंदर घी भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर refined oil ऐड करा है और refined oil तकरीबन तीन बड़े चम्मच ऐड करे हैं मैंने। अब इन सारी चीज़ों को पहले हम हाथों से मसलते हुए अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसको और भी ज़्यादा क्रंची बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ऐड करे हैं दो बड़े चम्मच सूजी के। इनको भी हम अच्छी तरीके से पहले मिक्स कर लेंगे सब चीज़ों को। अब हमारा परफेक्ट आटा गूंदने की पहचान ये है कि अगर हम मुट्ठी बांधेंगे ना तो ये बिल्कुल हमारे हाथ में बाइंड हो जाएगा। अब थोड़ा थोड़ा सा पानी दे करके हमें इसे बिल्कुल टाइट सा डो तैयार करना है। रोटी का डो नहीं तैयार करना है, इसको बिल्कुल सख्त सख्त सा डो हमें तैयार करना है। तकरीबन पाँच मिनट इसको हम रेस्ट करने देंगे और पाँच मिनट रेस्ट करने के बाद हम इसमें से एक बड़ा सा पेड़ा लेकर के प्रॉपर तरीके से बेल लेंगे। बेलने के बाद हमें क्या करना है, इसको फिर से दोबारा से बेलना है। लेकिन इसको बेलने से पहले हमें पहले इसको फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद हम इसको फिर से दोबारा से बेलेंगे। अब ये प्रोसेस करने से क्या होता है कि हमारी जो पापड़ियाँ बनती हैं ना, वो बहुत ही ज़्यादा लेयर्स वाली और क्रंची बनती हैं, बिल्कुल बारीक इसके अंदर लेयर बन जाती हैं। अब इसकी बड़ी सी रोटी बेलने के बाद हम कोई भी घर का ग्लास ले लेंगे और इससे हम छोटे छोटे इसके शेप्स काट लेंगे। और अगर आप इसको ग्लास से ना काट करके ढक्कन से किसी काटना चाहते हैं उससे भी काट सकते हैं। अब क्या करना है, जो एक्स्ट्रा हमारा डो बचा हुआ है उसको हटा देना है और जो हमारी जो छोटी छोटी टिक्कियाँ बनी हैं इसके ऊपर हमें ऑयल को स्प्रेड करना है। ऑयल स्प्रेड करने के बाद हम इसको एक के ऊपर एक करके लेयर्स बनाएंगे। लेयर्स बनाने के टाइम पे हमें ख्याल रखना है कि सबसे एक के ऊपर एक हम रखते तो जाएंगे, लेकिन जो लास्ट वाली जो लेयर होगी ना, हमारी लास्ट वाली जो हम टिक्की रखेंगे उसे हम टर्न करके रखेंगे। इसी तरह से हम दूसरा भी बैच तैयार कर लेंगे टिक्कियों की, एक लेयर्स लगा करके। परफेक्टली हमारी जो टिक्कियाँ लग जाएंगी ना लेयर्स में, तब हम इसको हल्के हाथों से पहले हाथों से बड़ा करेंगे। हाथों से बड़ा करने से क्या होगा कि हमारी जो लेयर्स होंगी ना वो सेट हो जाएंगी। और तेल लगाने की वजह ये है कि जब हम इनको फ्राई करेंगे ना तो ये अपने आप ही एक दूसरे की लेयर्स छोड़ने लगेंगी। अब हाथों से थोड़ा बड़ा करने के बाद हम यूज़ करेंगे बेलन का, और बेलन से हल्के हाथों से इसको थोड़ा सा शेप और बड़ा करेंगे ताकि ये और भी ज़्यादा पतली हो जाए। जो लेयर्स हमारी बनी है ना papdi की, वो थोड़ी और पतली हो जाएंगी और जब हम फ्राई करेंगे इसको बिल्कुल बारीक और करारी सी आपकी पापड़ियाँ बन करके रेडी होंगी। चलिए तब यहाँ पर हमारी ज़बरदस्त सी पापड़ियाँ हमने बेल करके बिल्कुल रेडी कर ली हैं और इनको फ्राई करने के लिए तेल भी हमने कढ़ाई में बिल्कुल गर्म करने के लिए रख दिया है। मीडियम आंच पे हमारा तेल होना चाहिए गर्म, बहुत ज़्यादा तेल हमें गर्म यूज़ नहीं करना है। और इसको फ्राई करने के लिए हम पहले इसको सेट होने देंगे कढ़ाई के अंदर अच्छी तरीके से, फिर इसको टर्न करके क्या हम थोड़ा हिलाएंगे ना, ये अपने आप ही अपनी सारी लेयर्स छोड़ने लगेंगी। और यही है बिल्कुल बारीक आपकी papdi banane ka सीक्रेट। ये देखिए जिस तरह से मैं कर रही हूँ ना, अगर आपने इसी तरह से करा ना, बिल्कुल सेपरेट होती चली जाएंगी पापड़ियाँ बिल्कुल, और बिल्कुल बारीक बन करके तैयार होंगी। अब बाज़ार वाले पापड़ियाँ कैसे बनाते हैं वो तो आपको बताएंगे नहीं, लेकिन जब कभी भी आपको मौका मिलेगा तो आप सिर्फ ऑब्जर्व करके देखिएगा, बिल्कुल यही तरीका वो भी अपनाते हैं। बहुत ही इससे ज़्यादा आपकी क्रिस्पी और क्रंची बनती हैं लेयर्स। और जब आपकी जब papdi खुलती है ना, ये इतनी ज़्यादा क्रंची बनेगी ना कि बिल्कुल बाज़ार से भी ज़बरदस्त होगी। इसे फ्राई करने के लिए बस हमें धीमी आंच का ख्याल रखना है। आंच हमारी बिल्कुल धीमी रखनी है ताकि ये जो हम लेयर्स खोलें ना, इस टाइम पे हमारी पापड़ियाँ बिल्कुल प्रॉपर तरीके से सिकती चली जाए। वरना अगर हम तेज़ आंच पे या मीडियम आंच पे भी हम इसको फ्राई करेंगे ना तो ये बिल्कुल जलने लगेंगी। तो ये आंच का ख्याल रखना है हमें कि धीमी आंच के ऊपर इसको फ्राई करना है। और जब लास्ट में हमारी सारी लेयर्स खुल जाएंगी ना, तब हम इसे मीडियम आंच कर देंगे और मीडियम आंच के ऊपर इससे प्यारा सा कलर लेकर के आ जाएंगे। तो अब अगर आपसे भी बिल्कुल करारी सी पापड़ियाँ नहीं बनती थी तो इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो करके देखिएगा, बिल्कुल आप फेल नहीं होंगे और ज़बरदस्त सी आपकी क्रंची और ज़बरदस्त सी आपकी क्रिस्पी बनेंगी सारी पापड़ियाँ। तो आपको जब भी अपनी रेसिपी बनानी हो दही भल्ले या papdi chaat, तो अब आपको papdi बनाने के लिए बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। मेरी इस रेसिपी को ज़रूर फॉलो करें और फॉलो करने के बाद अगर आपको papdi की रेसिपी अच्छी लगती है तो भाई इसे अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, ताकि वो भी अपने घर में इतनी करारी और क्रिस्पी सी पापड़ियों को बना करके अपनी सारी रेसिपीज़ को इंजॉय कर सकें। क्योंकि अगर दही भल्ले बनाओ और papdi chaat बनाओ, उसके अंदर करारी सी पापड़ियाँ बन जाती हैं ना ज़बरदस्ती, तभी ज़बरदस्ती रेसिपी का मज़ा आता है। चलिए तो हो गई ना हमारी ज़बरदस्ती करारी सी बिल्कुल पापड़ियाँ रेडी। तो आप भी इस ramzan इस रेसिपी को पहले से बना कर रख लीजिए और अपने ramzan को बहुत ही आसान कर लीजिए। बहुत ही आसान सी और सिंपल सी रेसिपी है, लेकिन आपके बड़े काम आने वाली है। चलिए हमने तो इसको स्टोर कर लिया है, आप भी बनाएं और इसे स्टोर कर लें। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से मेरे चैनल को लाइक कर दें, शेयर कर दें और अब इसको सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले फ्री में आपको मिले। फिर तब अपनी दोस्त को दीजिए इजाज़त, फिर इंशाल्लाह मुलाकात होगी नई नई आसान सी रेसिपीज़ और वीडियोज़ के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, दुआओं में बहुत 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 याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।